हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हमारी आज की कहानी का नाम है निर्णय। मम्मी जी, मैं आपको रोज़ रोज़ यूँ डॉक्टर के पास लेकर नहीं जा सकता हूँ। आप समझदार हो, अपना ध्यान खुद रखना चाहिए था ना। हम दोनों कामकाजी हैं, कितनी छुट्टियाँ ले सकते हैं ऑफिस से? सोनू ने जोर से अपनी माँ अंजना जी से कहा, जो कि बीमार थी। अंजना जी कुछ प्रत्युत्तर नहीं दे पाईं। उनकी आंखों में आंसू थे और आंखों के आगे पुरानी यादों का चलचित्र चलने लगा था। वो याद करने लगी कैसे उनके बेटे सोनू ने उनसे मिन्नतें की थी कि माँ मोनू अभी सिर्फ छह माह का है, आपको हमारे साथ आना ही होगा। इतनी छोटी उम्र में उसको डे केयर में छोड़ना भी सही नहीं होगा और दीक्षा की काफ़ी अच्छी जॉब है, मैं यूँ उसको जॉब छोड़ने नहीं दे सकता हूँ। दो तीन साल आप मेरे साथ रह लीजिए और बाबूजी तो यहाँ बड़े भैया के साथ अच्छे से रहते ही रहेंगे। आपका ये एहसान मैं कभी नहीं भुला पाऊँगा। अंजना जी का दिल पिघल गया और उन्होंने अपने बेटे और छोटे से पोते के खातिर इस मेट्रो सिटी में आने का फैसला ले लिया। अंजना जी के पति विजय जी भी परिवार की भलाई के लिए कुछ नहीं बोले। अंजना जी के जाने के एक साल बाद विजय जी स्वर्ग सिधार गए। पति के दुख में व्याकुल अंजना जी को अब भी अपने बेटे के साथ रहने के लिए एक और वजह मिल गई थी। अंजना जी सुबह पाँच बजे उठकर अपने बेटे बहू के लिए टिफिन रेडी करती थी, फिर पोते के पूरे दिन के काम साफ सफाई के लिए काम वाली आती थी। लेकिन छोटे बच्चे के पीछे भागते भागते अंजना जी कब थक के चूर हो जाती, उन्हें समझ ही नहीं आता था। बहू दीक्षा भी अंजना जी के स्वभाव का पूरा फायदा उठाती। अगर वो खाली भी होती तब भी अपने बेटे के सारे काम अपनी सासू माँ से ही करवाती थी। कहीं ना कहीं उसको भी ये एहसास हो चुका था कि अंजना जी अब उन्हें छोड़कर कहीं नहीं जाएंगी। धीरे धीरे अंजना जी की तबीयत खराब रहने लगी। अब उनके बदन में उतनी फुर्ती नहीं बची थी, लेकिन सोनू और दीक्षा ने उनकी गिरती हुई तबीयत की कभी परवाह नहीं की। वो दोनों अपने अपने ऑफिस दोस्तों में इतने मशगूल हो गए कि उन्हें जरा भी एहसास नहीं था कि काम करने की भी एक अवस्था होती है। एक सुबह अंजना जी रसोई में काम करते हुए बेहोश हो गईं। डॉक्टर बोला, इनके कुछ ब्लड टेस्ट करवाने होंगे। डॉक्टर ने दवाइयों की लिस्ट सोनू को थमा दी। अब तो अक्सर अंजना जी बीमार होती और सोनू और दीक्षा छुट्टी कौन लेगा कहकर लड़ने लगते थे। बच्चे के लिए एक नौकरानी रखी गई। दवाइयों का खर्चा और नई नौकरानी का, बस इसी खर्चे को उठाते हुए सोनू अक्सर अपनी माँ पर गुस्सा होता रहता था। करीब एक महीने के इलाज के बाद अंजना जी फिर से चलने फिरने लगी थी। उन्होंने सोनू से कहा, बेटा मेरी टिकट करवा दो, मैं तुम्हारे साथ और नहीं रह सकती हूँ। मैं अपने पति के घर में रहना चाहती हूँ। मैं तो तुम्हारी मदद करने आई थी और बखूबी की भी, लेकिन मेरी मदद के समय तुम्हें इतनी दिक्कत हुई। मैंने सबक लिया है कि मदद उसकी ही करें जो इसके लायक हो। सोनू नीची निगाहों से देख रहा था, उसके पास बोलने को कुछ नहीं था। शायद उसको भी अफसोस हो रहा था कि समय रहते अगर वो अपनी माँ का ख्याल कर लेता तो माँ आजीवन उसके ही साथ रहती, लेकिन अब देर हो चुकी थी।
आशा करती हूँ दोस्तों आपको हमारी कहानी ज़रूर अच्छी लगी होगी। धन्यवाद।